सो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, बहुत ही अच्छी खुशखबरी के बाद रहने वाली है। स्वास्थ्य विभाग में एक और बड़ी वैकेंसी इसमें यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। ये दोस्तों सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब आप लोगों के लिए रहने वाली है, केंद्र सरकार की ये भर्ती रहेगी। देखिए यहाँ पे लिखा है रेगुलर, रेगुलर बेसिस पे, नियमित बेसिस पे जो है ये रिक्रूटमेंट यहाँ पे जारी हुआ। देखिए ये जो वैकेंसी यहाँ पर जो रिलीज़ हुई, लिखा है All India Institute of Medical Sciences New Delhi. तो दोस्तों एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से ऑल इंडिया ये रिक्रूटमेंट आ चुका है। आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, इनमें ऑल इंडिया कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें सभी तरीके की पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इसमें स्टाफ नर्सेस की यहाँ पे वैकेंसी है, इसके साथ साथ टेक्नीशियंस में लैब टेक्नीशियंस की वैकेंसीज है, Pharmacist के लिए वैकेंसीज है, और भी स्वास्थ्य विभाग के जितने भी अदर यहाँ पे पोस्ट हैं जैसे कि टेक्नीशियंस हैं, तो आप लोगों के लिए भी इसमें यहाँ पे वैकेंसीज है। इसके अदर भी यहाँ पे पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई। इंजीनियर्स के लिए भी यहाँ पे इसमें यहाँ पे रिक्रूटमेंट है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे क्लरिकल पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। ज़रूरी नहीं है कि आप लोग स्वास्थ्य विभाग से हैं, और भी अदर पोस्ट इनमें यहाँ पे इंक्लूड कर ली गई। जो भी कैंडिडेट्स इसमें टेंथ क्लास पास है, ट्वेल्थ क्लास पास है, डिप्लोमा कोर्स रखते हैं, ग्रेजुएशन कोर्स रखते हैं, सर्टिफिकेट कोर्स रखते हैं, सभी तरीके के कैंडिडेट्स आप सभी लोग जो है इस वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों staff nurses, lab technicians, pharmacist technicians की और वैकेंसीज, इंजीनियर्स की वैकेंसीज, क्लरिकल पोस्ट, ऐसे करके जो है करीब करीब सौ अलग अलग तरीके के पद इसमें आप पे शामिल किए गए। और पूरे भारतवर्ष में जितने भी एम्स हैं सभी एम्स में ये वैकेंसी इसमें यहाँ पे आ चुकी है और बहुत बड़ा ये रिक्रूटमेंट रहेगा। साफ साफ यहाँ पे लिख भी दिया गया है कि रेगुलर बेसिस पे ये भर्ती है, नियमित पद इसमें आप पे शामिल किए जा रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल आपको ध्यान से देखना है, लास्ट तक देखना, पूरी जानकारी तभी आपको इसमें यहाँ पे समझ में आएगी। सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और स्वास्थ्य विभाग की All india vacancy की जानकारी, कोई भी इंफॉर्मेशन वैकेंसी की ना छूटे, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। आगे आने वाली स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इंफॉर्मेशन आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो देखिए जितनी भी पोस्ट है ग्रुप बी ग्रुप सी की यहाँ पे रहेंगी और रेगुलर भर्ती है, तो अच्छी बात है, रेगुलर वैकेंसीज यहाँ पे निकाली जा रही हैं और इसके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो एम्स न्यू दिल्ली इनकी तरफ से ये एग्ज़ाम होगा और पूरे भारतवर्ष में जितने भी एग्ज़ाम सेंटर्स हैं उनमें आप लोगों में से कोई ना कोई एक एग्ज़ाम सेंटर पे अपना एग्ज़ाम आप लोग यहाँ पे देंगे। और इसके लिए देखिए कौन-कौन सी पोस्ट यहाँ पे शामिल की जा रही। पूरा नोटिफिकेशन सौ पेज का ये रहेगा करीब करीब। और इसमें देखिए मैं आपको पोस्ट के बारे में जानकारी दे देता हूँ।
तो ऐसा करता हूँ, यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ STAFF NURSE. सबसे पहले STAFF NURSE के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो देखिए सबसे पहली जो पोस्ट है जिनमें STAFF NURSE अप्लाई कर सकते हैं, सी एस एस डी टेक्नीशियन। इस पोस्ट में STAFF NURSE कैंडिडेट्स अप्लाई करें और दो साल का एक्सपीरियंस इसमें आपसे मांगा जा रहा है। और देखिए एम्स भोपाल में ये वैकेंसी है, सभी एम्स में वैकेंसी वाइज इंस्टीट्यूट की जानकारी आपको दे दी गई है। अब देखिए STAFF NURSE की, देखिए और भी यहाँ पे है, एम्स पटना में भी है STAFF NURSE की, ठीक है। इसके बाद देखिए Nursing ऑफिसर, देख पा रहे होंगे senior nursing officer staff nurse grade one. तो देखिए एम्स भटिंडा, इसमें Bsc Nursing और चार साल का कोर्स इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। इसके बाद देखिए जो STAFF NURSE ग्रेड टू वाले कैंडिडेट्स हैं वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए STAFF NURSE की एम्स भोपाल में भी वैकेंसी है, आप लोग देख सकते हैं Bsc और यहाँ पे जो Nursing कैंडिडेट्स हैं आप लोग इसमें आवेदन कर दें। तो देखिए STAFF NURSE की एम्स जम्मू में भी है, एम्स पटना में भी है, एम्स ऋषिकेश में भी है, एम्स देवघर में भी है। तो ये STAFF NURSE के बारे में मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दे दी। और देख लेते हैं आगे, तो STAFF NURSE की यही है। इसके बाद हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं लैब टेक्नीशियन पे। तो देखिए लैब टेक्नीशियंस के लिए भी है टेक्निकल ऑफिसर लेबोरेटरी के अंतर्गत, तो एम्स रायबरेली और एम्स भोपाल में, तो ये पद इसमें शामिल कर लिए गए हैं। और चेक कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे असिस्टेंट टेक्नीशियन लेबोरेटरी, तो इनमें भी देखिए लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी है, तो देख सकते हैं ये टेक्नीशियंस के पद हैं, सभी एम्स में इसमें आप पे शामिल किए गए और इनमें नंबर ऑफ वैकेंसीज की जानकारी भी आप लोग इसमें चेक कर सकते हैं। और इसमें यहाँ पे चेक कर लेते हैं लैब की, तो देखिए यहाँ पे भी है एटी नाइन नंबर में टेक्नीशियन ओटी, तो ओटी के अंतर्गत भी लैब ओटी की पोस्ट है, तो ये वैकेंसी भी इसमें आप पे इंक्लूड की गई है, तो इनमें भी लैब टेक्नीशियंस अप्लाई कर सकते हैं। तो ये लैब वाली पोस्ट थी। अब Pharmacist वाले पे आ जाते हैं।
अलग से महसूस हो रहे हैं और दोनों से डिक्लेयर करना कह रहे हैं कि एक बार अगर बीजेपी की सरकार आ गई तो वो ऐसा वीडियो दोबारा बंद।
Pharmacist में यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए तो Pharmacist की वैकेंसीज यहाँ पे सर्च हो रही हैं, तो देखिए सिक्सटी नाइन नंबर की जो है सभी एम्स में ये Pharmacist के अंतर्गत यहाँ पे वैकेंसी है। फार्मेसी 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 यहाँ पे लिखा हुआ है, तो ये फार्मेसी की वैकेंसी रहेंगी। इसके बाद देखिए सिक्सटी नाइन नंबर पे यहाँ पे सभी फार्मेसी की वैकेंसी इसमें भी आप लोग देख सकते हैं।
के बयानों के लिए पहले भी विवादों में रह चुके हैं, पहले भी वो इस तरह के बयान
और आगे बढ़ जाते हैं, सभी एम्स में वैकेंसीज हैं, आप लोग जो है इनमें अप्लाई कर पाएंगे।
ये है कि जब भी वो ऐसा बयान देते।
तो देख पा रहे हैं ये जितने भी मैं सर्च हो रहे हैं ये सब Pharmacist का रिक्रूटमेंट रहेगा। देखिए सिक्सटी नाइन्थ नंबर पे भी यहाँ पे पोस्ट है और यहाँ पे देखिए पूरा जो एरिया है Pharmacist का यहाँ पे लिखा है, सिंपल Pharmacist भी है और Pharmacist ग्रेड वन भी है। सभी एम्स में ये Pharmacist की इसमें वैकेंसी रहेगी।
जब एक नेता मंच पर खड़ा हो,
ठीक है, तो Pharmacist के बारे में भी बताई।
उनसे
बाकी आपको मैं शुरू से भी जानकारी दे देता हूँ इसमें कौन-कौन से इसमें पद हैं।
के हाथ में बंदूक, उनका खून भी खौलता होगा अपना ये अपमान सुनकर।
सौ करीब पद इसमें यहाँ पे शामिल किए जा रहे हैं।
कि वो चुपचाप खड़े हैं और ओवैसी को सुन भी रहे हैं और ओवैसी साहब की सुरक्षा।
अब दोस्तों आप लोग ध्यान देना, यहाँ पे पोस्ट कौन-कौन सी है। असिस्टेंट एडमिन ऑफिसर, तो देखिए सभी एम्स में ये वैकेंसी है। इसके बाद असिस्टेंट डाइटिशियन, तो ये एम्स भटिंडा और नागपुर में ये असिस्टेंट डाइटिशियन की वैकेंसी है। इसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर, असिस्टेंट इंजीनियर तो एसी रेफ्रिजरेशन सिविल, तो सभी एम्स में ये वैकेंसीज के बारे में जानकारी दी जा रही। इसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, इसके बाद assistant laundry supervisor, assistant store officer, assistant store officer, तो देखिए सभी एम्स में ये वैकेंसी रहेगी। इसके बाद ऑडियोलॉजिस्ट स्पीच थेरेपिस्ट, तो ये जूनियर ऑडियोलॉजिस्ट, तो ऑडियोलॉजिस्ट और टेक्निकल असिस्टेंट ऑडियोलॉजिस्ट जैसे स्पीच थेरेपिस्ट जैसे यहाँ पे पद हैं सभी एम्स में। इसके बाद ऑडियोलॉजिस्ट स्पीच पैथोलॉजिस्ट, ये वैकेंसी है, बायोमेडिकल इंजीनियर की है, कैशियर की पोस्ट है। इसके बाद चीफ कैशियर की भी इसमें पोस्ट है। इसके बाद देखिए coding clerk, medical record technicians, junior medical record technicians, देखिए भर भर के यहाँ पे जो है पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई, सभी एम्स में इन वैकेंसीज को डिस्ट्रीब्यूट यहाँ पे कर दिया गया है। इसके बाद C S S T technicians, dark room assistant, data entry operators, तो ये वैकेंसी भी इसमें यहाँ पे आ चुकी हैं। इसके बाद डेंटल हाइजीनिस्ट, तो ये वैकेंसीज भी हैं। इसके बाद देखिए डाइटिशियंस, डिसेक्शन हॉल अटेंडेंट, इसके बाद ड्राइवर, इलेक्ट्रीशियंस, एम्ब्रोयोलॉजिस्ट, तो सभी एम्स में ये वैकेंसीज हैं। Fire technician, security cum fire जमादार, गैस पंप मैकेनिक, इसके बाद health educator, Hindi officer, hospital attendant, जो कि यहाँ पे Nursing ऑर्डरली की पोस्ट है, तो सभी एम्स में ये वैकेंसी है। इसके बाद junior accounts officer, admin assistant, lower division clerk, तो एलडीसी की पोस्ट है, इसमें ज़्यादा क्वालिफिकेशन नहीं रखते हैं, ट्वेल्थ आप लोगों से यहाँ पे मांगी जाती है, ट्वेल्थ क्लास आप लोग पास है तो इन वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और ग्रेजुएशन भी कभी कभार मांग लिया जाता है, कोई भी नॉर्मल ग्रेजुएशन है तो भी इसमें फिल कर सकते हैं। तो इसके बाद junior admin officer, office assistant, तो ये टेंथ बेसिस पे ये जॉब रहती है ऑफिस असिस्टेंट की, मल्टीटास्किंग की पोस्ट हम लोग कहते हैं, इसमें भी कभी कभार ट्वेल्थ यहाँ पे मांग लिया जाता है, तो इसमें भी देखिए सभी एम्स में ये वैकेंसी है। इसके बाद इंजीनियर में देखिए AC refrigeration, junior engineer civil, Junior engineer electrical engineers के लिए भी यहाँ पे वैकेंसी है। हिंदी ट्रांसलेटर, फिजियोथेरेपिस्ट, तो फिजियोथेरेपिस्ट की भी यहाँ पे पोस्ट है सभी एम्स में। Reception officer, scale steno, store officer, इसके बाद वार्डन, इसके बाद लैब अटेंडेंट्स, फिर देखिए लैब टेक्नीशियन, फिर इसके बाद देखिए लॉन्ड्री मैनेजर, इसके बाद laundry supervisor, legal assistant, librarian grade one, library information assistant, library attendant, lineman, manager, supervisor, gas officer, manifold room attendant, manifold technicians, mechanic AC refrigeration, mechanic E and M, medical record officer, medical social service officer, medical social service officer grade two, medical social worker, modeller, mortuary attendant, ये पद भी है। मल्टी रिहैब वर्कर, ये फिजियोथेरेपिस्ट की ही पोस्ट है एक तरीके से, देखिए लिखा भी हुआ है। इसके बाद मल्टी टास्किंग स्टाफ और भी पोस्ट है, medical technologist, occupational therapist, office assistant, technical officer ophthalmology में, P S C S administration, perfusionist, इसके बाद पर्सनल असिस्टेंट, इसके बाद देखिए Pharmacist, सभी तरीके के Pharmacist हैं, केमिस्ट हैं, केमिकल एग्जामिनर है, डिस्पेंसिंग अटेंडेंट है, तो Pharmacist के अंतर्गत ये पोस्ट है। फिजियोथेरेपिस्ट की और भी इसमें यहाँ पे पोस्ट है, plumber, private secretary, programmer, psychiatric social worker, social public health nurse, तो ये पोस्ट भी है। Sanitary inspector grade two, upper division clerk, तो ये भी क्लर्क की पोस्ट है। Tenth class, twelfth class, graduation candidates normal इसमें आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। Senior mechanic, senior nursing officer, तो इसमें Bsc Nursing कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। टेक्नीशियन लेबोरेटरी के अंतर्गत, सोशल वर्कर, स्टैटिस्टिकल असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर। तो स्टेनोग्राफर के देखिए सभी एम्स में स्टेनोग्राफर ये ट्वेल्थ बेसिस पे जॉब आप लोगों की रहती है और कभी कभार ग्रेजुएशन भी मांग लिया जाता है, तो स्टेनोग्राफर की भी इसमें वैकेंसी रहेगी। Store attendant, store keeper, tailor, तो दर्जी जैसी पोस्ट भी इसमें शामिल है। छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी सभी पोस्ट इसमें रहेंगी। TB chest disease health assistant, visitor की जो पोस्ट होती है टीबी चेस्ट विजिटर की, तो ये वही वाली पोस्ट है। असिस्टेंट टेक्नीशियंस लेबोरेटरी के अंतर्गत यहाँ पे देखिए ये और भी वैकेंसीज है, एमएलटी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। ओटी टेक्नीशियंस की भी वैकेंसी है इसमें, 89 नंबर की पोस्ट ये जो है सभी ओटी टेक्नीशियन की रहेंगी। इसके बाद प्रोस्थेटिक और ऑर्थेटिक टेक्नीशियन, तो ये वैकेंसी भी है। टेक्नीशियन रेडियोलॉजी, रेडियोग्राफिक टेक्नीशियंस, तो रेडियोग्राफी की फील्ड में टेक्नीशियंस की यहाँ पे वैकेंसी है सभी एम्स में। Radiotherapy technicians, radiographic technicians, transplant coordinator, transport supervisor, vocation counsellor, warden, wireman, yoga instructor, operator E and M, तो देख सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया, सौ तरीके के अलग अलग पद जो है ये पूरे ऑल ओवर एम्स में शामिल किए गए हैं। बहुत बड़ा ये रिक्रूटमेंट है, इस वैकेंसी को आपको फोकस करना चाहिए, इसकी तैयारी करना चाहिए और रेगुलर भर्ती है, इससे बड़ी अच्छी बात आप लोगों के लिए क्या रहेगी। तो बात कर लेते हैं कैसे अप्लाई करना है और आ, किस तरीके से माध्यम से आवेदन करेंगे और इसमें डेट्स के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन आपको दी जा रही है और सिलेक्शन किस आधार पे आपका होगा। तो एम्स एग्ज़ाम की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके थ्रू आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको फिल करना है। सत्रह नवंबर से एक दिसंबर तक का आपके पास समय है, शाम के पाँच बजे तक का। तो लास्ट डेट जो है एक दिसंबर ये रहेगी, शाम के पाँच बजे तक आपका आवेदन ऑनलाइन मोड में पहुँच जाना चाहिए। फ़ीस एक बार देख लीजिए, फ़ीस एम्स जो है इसमें जो है बिल्कुल भी रियायत नहीं देता। फ़ीस जो है अच्छी खासी एम्स यहाँ पे वसूलता है, क्योंकि रेगुलर बेसिस पे ये जॉब दी जाती है। तो देखिए फ़ीस का कोई भी सिस्टम जो है गलत नहीं लगना चाहिए। सिलेक्शन होता है तो पहली सैलरी में सारी फ़ीस आप लोगों की रिकवर हो जाएगी। तो उस हिसाब से आपको मेहनत करनी है, उस हिसाब से आपको अप्लाई करना है। ऐसा नहीं है कि बिना मेहनत से आप लोग एग्ज़ाम दे आए और फ़ीस के भी पैसे चले जाएं और सिलेक्शन भी आपका ना हो। तो इतना ज़्यादा फ़ीस आप लोग दे रहे हैं तो मेहनत भी करिए, ईजिली आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए तीन हज़ार रुपये, S C S T E W S के लिए दो हज़ार चालीस रुपये, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए कोई भी फीस नहीं है। हालांकि जो कैंडिडेट्स यहाँ पे एस सी एस टी हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, एस सी एस टी हैं और आप लोग एग्ज़ाम में शामिल होंगे तो आपका जो भी अमाउंट है वो आपको देखिए लिखा है will be refunded. तो S C S T candidates को अमाउंट वापस कर दिया जाएगा, लेकिन शर्त यह है कि एग्ज़ाम उनको देना होगा और ये जो है अमाउंट उनके खाते में आपके रिज़ल्ट को डिक्लेयर होने के बाद आपको यह वापस कर दिया जाएगा। और इसके लिए डेट्स मैंने आपको यहाँ पे बता दी, लास्ट डेट के बारे में जानकारी दे दी,
एक समय। हालाँकि हमारे देश में सभी खेलों
ठीक है। तो एक दिसंबर इसकी आवेदन करने की लास्ट डेट ये रहेगी। ऑनलाइन मोड में ही आप लोग अपना आवेदन करेंगे। एग्ज़ाम इसके लिए आपका लिया जाएगा और एग्ज़ाम जो है इसमें दो सेक्शन होंगे, जनरल पार्ट और डोमेन स्पेसिफिक पार्ट। तो जनरल पार्ट है तो ये 45 मिनट का रहेगा। इसमें reasoning, GK, mathematics, English, Hindi, इससे संबंधित सवाल आपके रहेंगे। दूसरा जो पार्ट है वो रहेगा आपका डोमेन, जो भी आपका ट्रेड है, ग्रेजुएशन है या फिर आपका डिप्लोमा है, सर्टिफिकेट कोर्स है, तो उसमें से सवाल आपके पूछे जाएंगे। तो करीब करीब देखिए टोटल एमसीक्यू इसमें 40 है और इसमें भी 40 है, तो करीब करीब 80 सवाल हैं और इनमें आपका परीक्षा ली जाने वाली है। और इसमें आपकी कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, किसी भी तरीके का आपका जो है गलत अंक इसमें नहीं काटा जाएगा।
तो दोस्तों इस वैकेंसी को बिल्कुल आप लोग फोकस करें, रेगुलर बेसिस पे ये वैकेंसी है और इससे अच्छा मौका नहीं मिलता है। और देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट में बहुत ही कम वैकेंसीज जो है आपको देखने को मिलती हैं, तो ये वैकेंसी आई है, बिल्कुल आप लोग इसको आवेदन ज़रूर करना। इस वीडियो के माध्यम से कुछ भी जानकारी आपको यहाँ पे मिली है तो वीडियो को आप लोग यहाँ पे लाइक कर दें, अपने सभी फ्रेंड्स लोगों को इस वीडियो को आपको शेयर कर देना है, सभी को बता दें ये वैकेंसी आ चुकी है और अपने सभी फ्रेंड्स को बोलो कि आपको ये अप्लाई करना है, इस वैकेंसी को फोकस करना है, सिलेक्शन आपको इस बार ज़रूर लेना है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे आने वाली कोई भी वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन ना छूटे, वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.